नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी के लिए एक बड़ी खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी एक पेंशन लाभार्थी हैं या फिर आप एक कर्मचारी हैं तो अब से आपको ज़बरदस्त तोहफा मिलने जा रहा है। जी हाँ, आप सभी जानते हैं कि 12 नवंबर की दीपावली है और दीपावली से पहले ही सरकार पेंशन लाभार्थियों को सौगात देने जा रही है। अब यह तोहफा किन किन पेंशन लाभार्थियों को दिया जाएगा उसके बारे में भी बताएंगे, कितनी सैलरी बढ़ाई जाएगी, कितनी पेंशन बढ़ाई जाएगी, उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। अगर आप एक कर्मचारी हैं या फिर आप एक पेंशन लाभार्थी हैं तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, पेंशन भोगियों के लिए केंद्र सरकार की तरफ से और दोस्तों राज्य सरकार की तरफ से बड़ी खबर निकलकर आ रही है, जिसमें पेंशन भोगियों को और कर्मचारियों को दीपावली के मौके पर जबरदस्त तोहफा दिया जाएगा। अब दोस्तों काफ़ी लंबे समय से पेंशन बढ़ोतरी को लेकर इंतजार भी किया जा रहा है कि सरकार पेंशन में कब बढ़ोतरी करेगी, लेकिन अब वह इंतजार समाप्त हो चुका है, क्योंकि आने वाली कैबिनेट बैठक में इसको लेकर जबरदस्त घोषणा होने वाली है, जिसमें पेंशन लाभार्थियों को पेंशन बढ़कर दिए जाने का ऐलान किया जा सकता है। अब यह तोहफा किस प्रकार से मिलेगा, चलिए जान लेते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो देखिए, प्रदेश के स्वतंत्रता एवं लोकतंत्र सेनानियों और उनके आश्रितों की पेंशन में प्रति माह पाँच हजार रुपये की बढ़ोतरी की तैयारी की जा रही है। इसका मसौदा तैयार कर लिया गया है, यानी कि चार हजार रुपये से लेकर पेंशन लाभार्थियों को पाँच हजार रुपये तक पेंशन में बढ़ोतरी होकर मिल सकेगी। देखिए, कैबिनेट की मंजूरी के बाद इसे लागू कर दिया जाएगा और उम्मीद है कि जनवरी से इसे लागू भी कर दिया जाएगा। अब आप कौन से राज्य के कर्मचारी हैं या फिर कौन से राज्य के पेंशन लाभार्थी हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा, क्योंकि बहुत ही नज़दीक विधानसभा चुनाव भी हैं और विधानसभा चुनाव से पहले केंद्र सरकार और सभी राज्य सरकारें अपने राज्यों के लिए कई कई बड़ी घोषणाएं करेंगे। तो अपने राज्य का नाम आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। अब देखिए, प्रदेश में 25 स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, वहीं 950 आश्रित हैं। देखिए, इन्हें बीस हजार एक सौ छिहत्तर रुपये पेंशन मिलती है। इसी प्रकार से चार हजार छः सौ तिरानवे लोकतंत्र सेनानी हैं, और उनके आश्रित जो यहाँ पर निर्धारित किए गए हैं वह एक हज़ार नब्बे हैं, तो उन्हें बीस हज़ार रुपये प्रति माह सम्मान राशि दी जाती है। दोस्तों, अब इसमें प्रति माह पाँच हज़ार रुपये बढ़ाने की तैयारी की जा रही है। ऐसे में लोकतंत्र सेनानियों व उनके आश्रितों को पच्चीस हज़ार रुपये प्रति माह मिलने लगेगा जब सरकार पेंशन में बढ़ोतरी करने की घोषणा कर देगी। इसी तरह स्वतंत्रता सेनानियों व उनके आश्रितों को पच्चीस हज़ार एक सौ छिहत्तर रुपये मिलने लगेगा। देखिए, राजनीतिक पेंशन विभाग ने इसका मसौदा तैयार कर लिया है और जल्द ही इसे कैबिनेट की बैठक में रखा जाएगा। इस प्रस्ताव के पारित होने के बाद इसे लागू कर दिया जाएगा। विभाग की तैयारी है कि नवंबर माह में जीवित प्रमाण पत्र लेने के बाद इसे जनवरी से हाल, हर हाल में लागू करने की जो है तैयारी है। देखिए, यह तोहफा पेंशन लाभार्थियों को दीपावली से पहले भी मिल सकता है और जो केंद्र कर्मचारी हैं उनको भी दोस्तों दिवाली का यह तोहफा मिल सकता है, क्योंकि सरकार डीए में बढ़ोतरी भी करने जा रही है। आप सभी जानते ही हैं कि साल में दो बार सरकार डीए बढ़ाती है, जिसमें पेंशन में ज़बरदस्त बढ़ोतरी होती है और, और साथ ही साथ दोस्तों जो केंद्र कर्मचारी हैं उनके फिट मैट फैक्टर में भी बढ़ोतरी करने को लेकर चर्चा की जा रही है। अगर सरकार फिट मैट फैक्टर में बढ़ोतरी करती है तो पेंशन में भी और सैलरी में भी दोनों में ही बढ़ोतरी हो पाएगी। यह ज़बरदस्त तोहफा दिवाली का मिलने वाला है। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आप उत्तर प्रदेश के पेंशन लाभार्थी हैं तो जो हमने आपको जानकारी दी है, जो इसमें पच्चीस हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन मिलने लगेगी, यह उत्तर प्रदेश के पेंशन लाभार्थियों के लिए है। उत्तर प्रदेश के जो कर्मचारी हैं उनके लिए सरकार की तरफ से यह तोहफा जारी किया जाएगा। आपका जो भी राज्य है आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। और आपसे हम छोटा सा निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करेगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।